मैं सोनुसूद जी का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ कि अपने व्यस्ट समय में से आज वो समय निकालके मुझसे मिलने के लिए आए हैं पूरे देश के लिए आज सोनुसूद एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन बन चुके हैं देश भर में जब भी जहां भी कोई मुसीबत में होता है तो एक सोनुसूद जी को मैसेज या ट्विटर या कोई फोन कॉल या मुझे पता चला है हजारों लोग इनके घर पे रोज पहुंचते हैं जो इनके पास जिस भी तरह की मदद चाहे वो मेडिकल मदद हो चाहे वो खाने की मदद हो वो किसी भी चीज की मदद हो, किसम किसम की मदद लेने के लिए पहुंचता है, उसको मदद मिलती है, यह अपने आप में एक अजूबा है, अपने आप में एक करिश्मा है, कि जो इतनी सारी सरकारें नहीं कर पारी, वो आज सोनुसूद जी कर रहे हैं, तो अभी इनके साथ क कैसे बनाया, इतने रिसोर्स कैसे आए, हमने दिल्ली सरकार में जो अच्छे काम चल रहे हैं, उसके बारे में भी सोनुसूद जी को हमने बताया, एक जो अच्छा डवलप्मेंट है, कि जो हमारा दिल्ली में हम देश के मेंटोर्स, नाम से कारेकरम, अभी पाइलिट बेसि पे चल रहा था, अब कुछ दिनों के बाद इसको लांच किया जाएगा, मैं बहुत ब्रीफली इसको बता देता हूं कि जैसे जो खासकर सरकारी स्कूलों में हमारे बच्चे पढ़ते हैं, वो बच्चे बहुत गरीब बैक्गराउंड से आते हैं, उन बच्चों के परिव उसे पता नहीं होता, मैं कहां जाओं, किस के पास जाओं, कैसे जाओं। उसके परिवार के लोग भी उसको नहीं बता पाते हैं। ऐसे में हम लोग अपील कर रहे हैं देश के लोगों से, जो पढ़े लिखे लोग हैं, कि आप आईए, सामने आईए, और सरकारी स्कूल के एक, दो, तीन जितने भी आप बच्चे ले सकते हैं, आप उतने बच्चों को के मेंटॉर बनियें, तो उनसे आप लगातार फोन पे बातचीत करते रहिए, उनको फोन पे आप गाइड करते रहिए, बच्चे आपको फोन करकर के पूछते रहेंगे, और कई बच्चे स्ट्र कर लें तो वो बड़ा उसका अच्छा इंपक्त पड़ता है तो देश के मेंटॉर कारेक्रम के लिए सोनु सूच जी हमारे ब्रैंड अम्बैसेडर बनने के लिए तयार हो गए है जिसके लिए मैं उनका बहुत-बहुत शुक्रियादा करता हूं उन्होंने का है कि वो भी कु अच्छा इस प्लाटफॉर्म के साथ मैं जब एडूकेशन का नाम आता है तो देश में दिली का नाम हमें अगर एडूकेशन हो तो डेली जैसी हो और इधिक इस वेरी इंपॉर्टन की हमारे देश में अगर ग्रोथ तभी हो सकती है जब एडूकेशन का सतर बड़ेगा औ और मुझे बताने की जरूरत नहीं कि डेली में किस लेवल का चेंज़ आया है और थैंक्स टू सर फो दैट जब लॉक्डाउन शुरू हुआ लाखों माइगरेंट के साथ लोगों के साथ जुड़े उनकी मेडिकल की प्रॉब्लम देखी तो एक एडूकेशन एक बहुत ब फांडेशन हम लोग पढ़ा रहे हैं लेकिन जैसा अरविन सर ने कहा कि एक बहुत बड़ा कुश्शन मांक होता है कि उनको पता नहीं कि क्या करना है मैं क्या करूं कई बार हमारे जो अच्छी फैमिली के माबाब होते हैं पढ़े लिखे होते हैं बताते हैं कि वह आपको बनना है डॉक्टर बनना है एमबे कीजे कोई भी कीजे लेकिन ऐसे बहुत सारे फैमिलीज हैं जिनको बताने वाला कोई नहीं है उनको एक रास्ता तो दे दिया आपने एक प्लैट्टरॉम दे दिया अच्छा स्कूल दिया अच्छा सर दिया लेकिन उन्हें बताने वाला कहीं न कहीं एक mentor है लेकिन उसे पता नहीं है कि वो कैसे उन तो पहुंचे सो मुझे लगता है कि आज दिल्ली सरकार ने एक वो मौका दिया है आपको अच्छा काम करने का हम हमेशा मोलतें कि यह मैं करना चाहता हूं पहले मैं कुछ बन जाओं मैं उस लायक बन जाओं फिर मैं कुछ करूँगा मैं establish कर लूँ मैं अपना business establish करूँ या मैं successful हो तो मैं जाकर मदद करने की कोशिश करूँगा पर मुझे लगता है कि यह जो platform है देश के mentors का यह वो platform है जहां पर कोई भी इनसान चाहे वो अभी भी जिंदिगी के वो पढ़ाव चड़ रहा है अपने आपको बनाने की कोशिश कर रहा है वो एक बच्चे का दो बच्चों का दस बच्चों का mentor बन सकता है उसे बता सकता है कि आप लाइफ में क्या करें क्या ना करें मरीश सार अभी मुझे से शेयर कर रहे थे जो मैं बहुत अच्छे ढंग से relate कर बारा था कि हमें पता नहीं चलता कि हम किस से पूछे मैंने मैं खुद एक engineer हूँ जब 11-12 था तो उस समय दो ही profession होते थे या तो doctor बन जाओ या engineer बन जाओ तो engineering करने चलेगे हम लोग लेकिन आज इतने जादा platform से इतने जादा evidence से और इतनी जादा रास्ते खुल गए है जहां पर लोगों को पता नहीं है कि आप आएं हाथ थामें मेरे साथ करन भाई भी बैठे हुए मैं इनको पिछले 10-12 साल से जानता हूं लेकिन जब lockdown हुआ तो हमारी दोस्ती का एक अलग रास्ता है इसलिए मिला क्योंकि हमने बोला कि चोलो हम बच्चों का भविश्य बदलने कोशिश करते हैं उनको करने की पढ़ाने कोशिश करते हैं और आज हम हजारों बच्चों को पढ़ाए भी सो माई रिक्वेस्ट् तो ए्वरीवान जो भी लिसनर्स हैं यहां हमें सुन पा रहे हैं आज आपको एक अच्छा काम करने का मौका दिया जा रहा है देश का मेंटॉर बनने का मौकाब मिला जा रहा है हम लोग हमेशे शिकायद करते हैं कि भीया यार हमारे लिए फलाना आद्धी कुछ नहीं करता हमारा ये हग बनता है हमने वोट दिये, वो क्यों नहीं करते मुझे लगता है शिकायद करना बहुत आसान है और खुद काम करना थोड़ा सा मुश्किल क्योंकि हमें पता नहीं है, हमें दिशा नहीं मनती I think आज दिल्ली सरकार ने ये प्लैटफॉर्म खोल के देश के मेंटॉर्स का प्लैटफॉर्म नहीं बनाया बलकि आपके लिए एक प्लैटफॉर्म बनाया है देश के लिए कुछ करने का So be a part of it, चुनिए उन बच्चों को आज हर एक बच्चा गर आप एक भी बच्चे को दिशा दे पाते हैं और उसे बना पाते हैं So I think उससे बड़ी देश भक्ति वाली कोई फिली नहीं होगी और उससे बड़ा देश को योगदा नहीं होगा अगर आप वो कर पाएं So I think it's a great opportunity I feel blessed कि आज Under the leadership of Arvind sir, Manish sir and Raghav bhai They have given me an opportunity कि मैं और हजारों नहीं लाखों लोगों तक लाखों स्टुदें सक पहुंच पाऊं और उनके mentor बनने की कोशिश कर पाएं So I think together we can and we will बोल देना कि जो मुश्किल में साथ में खड़ा वही सबसे बड़ा So I think वो समय आ गया है कि हमें सब के साथ में खड़े होना है और करके बताना है So thank you so much for this sir Sir, any discussion about No politics, कोई politics इससे भी बड़ा मुद्दा है मुझे लगता है इससे भड़ा मुद्दा नहीं हो सिकता My question is for Are you interested in fantastic elections either you or anybody Sir, एक एक करके पुछ तुनाब कराएंगे Sir, एक एक करके मैं कुछ तूँछाँ Sorry, हाँ Sir, एकी स्वाल है Nothing, there's nothing political मैं हमेशाँ maintain करता रहा हूं कि लोग हमेशाँ बोलते हैं कि आप कुछ अच्छा काम करना है तो पॉलिटिक्स में आईए यह क्यों नहीं आसकते बहुत कमाल का फिल्ड़ा And I think अगर आप आएं तो वान हैस तो बिलेस्ट But as of now We haven't discussed anything political because यह मुझे लगता है यह मुझे लगता है मुद्ध उससे भी बड़ा है And this is above all Like I said, you know We haven't discussed anything political इस ही में इतना मज़ा आए था बात करने में कि यह करें तो पॉलिटिक्स में पॉलिटिक्स मुझे ना मैं बता रहा हूँ पिछले जब मुझे पता भी नहीं था तब से मुझे आफ वर्स आती रही है लेकिन मैंने कभी सोचा नहीं करने का और किछी लेकर भी पॉलिटिक्स नहीं करने का आप काम किसारिक नहीं है दिली सरकार कूल जो बनाए है क्लासिस सब लोग बने बड़े लोग आके ताहिकर के गए है लगता है कि अब ऐसी जो पिरिये है वो पंजाब में होनी चाहिए और क्योंकि खुद अरिंट गए थे मुझे अरिंटिक सब लोग बहा जा रहे है मुझे ऐसा लगता है कि जिसकी सोच है उसको दिशा अपने आप दिख जाती है और जो अरिंट सर की लिडर्शिप में हुआ है वो किसी को बदाने के जूरती है वो सिर्फ एक्सपिरियंस किया जासिता है मुझे लगते है ना सिर्फ पंजाब देश के हर कोले में होना बड़ा इंपोर्टन है हर एक जी सब मैं इसा मैंने सोचा कि कोई पोलिटिकल मतब सोचा कि दूर दूर तक नहीं हमारा हमने सोचा भी तो हम चाय पिए हो आट देश के मेंटर बनने की कोशिश कर रहे है अभी जो लॉंच होगा इसका देश के मेंटर्स का जैसे मैंने बताया कि सोनु जी उसके ब्रैंड एंबसेडर है लगबग एराउंड मिड सेप्टेंबर डेट अभी फिक्स कर लेंगे उसका प्रोग्राम का लॉंच होगा अभी पाइलेट प्रोजेक्ट हमने किया था पिछले एक डेड़ साल से वो पाइलेट प्रोजेक्ट बहुत सक्सस्फुल रहा हमारा जो मेंटॉर्स थे उनके भी एक्सपिरियंस बहुत अच्छे थे जो बच्चे थे उनके भी एक्सपिरियंस बहुत अच्छे थे तो बैटे हैं लेकिन हम यह में तॉर वाले कारेकरम में और इंके काम को सुनने में और उसमें इतनी ज्यादा मश्बूल हो गए वो डिसकस करने का मौका नहीं मिला बट उसको फाइनलाइज करने के पहले विल डेफिनिटली शोई टो इंट पूम है और विल्कुल एहम रोल रहे वी जो अ आए कर दो में लग करें ज्иной 6 सिर अनल वेतरे विल्कौ एम टार्ट चर्ड़।